जय हिंद, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। जिनका भी आज CCC का एग्जाम है उन्हें सबसे पहले abhay excel computer की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। All the best, best of luck. आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा हो और सभी लोग एस ग्रेड से CCC का एग्जाम टॉप करिए। दोस्तों, एग्जाम के बाद आप सभी लोग क्वेश्चन हमें जरूर सेंड करिएगा। क्वेश्चंस अगर आप व्हाट्सएप पर सेंड करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट है eight one eight one eight seven double one zero six. इसके अलावा सामने दिख रहे कॉन्टैक्ट पर आप कहीं पर भी सेंड कर सकते हैं। उन क्वेश्चंस को हम अपनी क्लासेस में आपके नाम के साथ जरूर डिस्कस करेंगे ताकि नेक्स्ट डे जिनका भी एग्जाम रहे उनके एग्जाम में काफी हेल्प हो सके। दोस्तों, एग्जाम से पहले आप सभी लोग abhay excel computer की CCC की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि आज जो एग्जाम हुआ है उसमें भी उससे काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। साथ ही साथ अगर आपको ई बुक की आवश्यकता है तो हमारी बेस्ट ई बुक की लिंक वीडियो के नीचे दे रखी गई है, जहां पर 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी को मिलेंगे, तो वहां से आप डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है abhay excel की class. Let's begin in this topic. आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन नेटिकेट का सबसे अच्छा स्पष्टीकरण है? Which of the following is the best explanation of netiquettes? The proper way to communicate in an online setting, an acronym for internet etiquette और ethics on the net. Online setting में संवाद करने का उचित तरीका, इंटरनेट शिष्टाचार या नेट पर नैतिकता के लिए एक संक्षिप्त नाम। दूसरा है मैक और पीसी उपयोगकर्ताओं के लिए ऑनलाइन चैट रूम। तीसरा है नेटवर्किंग विशेषज्ञता, खासकर जब आप ऑफलाइन हो। और चौथा है इलेक्ट्रॉनिक नेटबॉल अभ्यास। इन सभी क्वेश्चंस को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। यहां पर बात की गई है नेटिक्विट की। जैसे आप सभी लोग आपस में रहते हैं तो वहां पर एक शिष्टाचार रखते हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं। वैसे ही जब हम इंटरनेट का उपयोग करते हैं तो वहां पर भी कुछ नियम हैं जिसके अकॉर्डिंग हमें इंटरनेट पर कार्य करना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ऑनलाइन सेटिंग में संवाद करने का उचित तरीका, इंटरनेट शिष्टाचार या नेट पर नैतिकता के लिए एक संक्षिप्त नाम ही नेटिकेट का सबसे अच्छा स्पष्टीकरण होगा। अब नेक्स्ट, अगर आप टोटल मनी में से लेस मनी पे करना चाहते हैं तो उसके लिए किसका उपयोग करते हैं? मीन्स अगर आप ये चाहते हैं कि किसी चीज का अमाउंट कुछ और हो और आपको कम पे करना पड़े तो उसके लिए आप किसका उपयोग करेंगे? सीवीवी, ओटीपी, कूपन कोड या इनमें से कोई नहीं। सीवीवी का फुल फॉर्म क्या है? यह भी triple c exam में काफी पूछा जाता है। तो सीवीवी का फुल फॉर्म होता है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। क्या होता है? कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ओटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? वन टाइम पासवर्ड। क्या होता है? One time password. और जब आप टोटल मनी में से लेस मनी पे करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको उपयोग करना होता है कूपन कोड का, जिसके जरिए आपको छूट मिल जाती है। तो right answer option third, coupon code, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक साथ समूहीकृत इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइस किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? Circuit board, information processing cycle, mobile device या कंप्यूटर सिस्टम। बताइए, input, output and processing device grouped together represents circuit board, information processing cycle, mobile device या कंप्यूटर सिस्टम। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, कंप्यूटर सिस्टम। अब नेक्स्ट, कमांड दुभाषिया को अन्यथा किस रूप में जाना जाता है? What is the command interpreter otherwise known as? Command, shell, prompt या स्क्रिप्ट? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सेल, ठीक है ना। कमांड दुभाषिया को हम सेल के रूप में भी जानते हैं। अब नेक्स्ट, सेल में, सॉरी, कैल्क में सेल की ऊंचाई कितनी होती है? What is the height of cell in Calc? 0.89 inch, 0.18 inch, 5 inch या 6.62 इंच। तो यहां पर देखिए विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं। जैसे Libreoffice राइटर ओपन है, यहीं से ओपन कर लेते हैं हम स्प्रेडशीट को, जहां पर हमें मिलेंगे सेल। अब कोई भी सेल है, इसको यहां पर सेलेक्ट करते हैं, फॉर्मेट पे जाते हैं। यहां पर देखिए रो और कॉलम दिया गया है। रो की हाइट आपको मिलती है, कॉलम की विड्थ मिलती है। यहां पर बात की गई हाइट की, तो रो पे जाएंगे, हाइट पे क्लिक करेंगे, तो यहां पर देखिए लिखा है 0.18 इंच, ठीक है। अगर यहां पर विड्थ पूछता तो कॉलम पे जाके विड्थ पे क्लिक कर देते, तो हमारी विड्थ थी 0.89। क्वेश्चन हमारा क्या था, हाइट पूछा है, तो राइट आंसर इसका 0.18 और विड्थ पूछता तो 0.89 इंच होता। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कैलकुलेट की शॉर्टकट की क्या है? What is the shortcut key of calculate in LibreOffice Calc? F7, F8, F9 या F10? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में कैलकुलेट की शॉर्टकट की है F9। क्या है? F9, option C is right. अब नेक्स्ट, कौन सा व्यू किसी टेक्स्ट को नोट करता है? अब एक क्वेश्चन यहां से एक ये पूछ लिया जाता है जहां पर दे देता है लिब्रे ऑफिस राइटर या लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में कौन सा व्यू सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट को प्रदर्शित करता है? Normal view, outline view, notes view या स्लाइड सॉर्टर व्यू। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड, आउटलाइन व्यू। ठीक है, आउटलाइन व्यू सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट को दिखाता है, अदर फॉर्मेटिंग को प्रदर्शित नहीं करता। अब नेक्स्ट, मोशन इफेक्ट का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? Slide transition, add effect, flow chart या इनमें से कोई नहीं। तो मोशन इफेक्ट का प्रयोग हम करते हैं ऐड इफेक्ट के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन सेकेंड इज राइट। अब नेक्स्ट, डीवीडी उदाहरण है। डीवीडी निम्न में से किसका एग्जाम्पल है? Hard disk, output device, optical device या एसएसडी। बताइए। तो डीवीडी, डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, यह भी triple C exam में काफी पूछा जाता है। तो फटाफट कमेंट करके बताइए डीवीडी का फुल फॉर्म क्या है। तो डीवीडी का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। क्या होता है? डिजिटल वर्सटाइल डिस्क, है ना। और यहां पर पूछा है डीवीडी किसका एग्जाम्पल है, तो डीवीडी आपका ऑप्टिकल डिवाइस का एग्जाम्पल है। अब नेक्स्ट, क्या लिब्रे ऑफिस में कैलकुलेटर का उपयोग कर सकते हैं? ट्रू या फॉल्स? बताइए, क्या लिब्रे ऑफिस में कैलकुलेटर का उपयोग कर सकते हैं? तो बिल्कुल सही है, option first is right, true. ठीक है ना। अब next, LibreOffice Calc spreadsheet में फॉन्ट आकार के ड्रॉप डाउन मेनू में उपलब्ध फॉन्ट साइज निम्न में से कौन सा है? मीन्स निम्न में से ऐसा कौन सा फॉन्ट साइज है जो फॉन्ट ग्रुप में आपको मिल जाता है? 30, 28, 29 या 31? बताइए।
अब यहाँ पर कैल्क की बात की गई है, कैल्क ओपन कर लेते हैं। फॉन्ट साइज में देखें तो यहाँ पर 22, 24, 26, 28 दिया गया है। ना 29 है, ना 30 है, ना 31 है। मीन्स ना ये है, ना ये है, ना ये है। कौन सा है? 28। अब यहीं से पूछ लेगा आपसे कि मिनिमम कितना होता है यहाँ पर, तो मिनिमम 6 होता है। मैक्सिमम कितना होता है तो 96 होता है। बाय डिफॉल्ट कितना है तो 10 दिया है यहाँ पर। ठीक है, तो इन सब चीजों को याद रखिएगा। अब देखते हैं next question. Web browser Internet Explorer में किस प्रोग्रामिंग भाषा का प्रयोग किया गया है? Python, Java, C, C plus plus. बताइए क्या होगा इसका right answer? Web browser Internet Explorer में किस भाषा का उपयोग किया गया है? इंटरनेट एक्सप्लोरर कब बना, किसके द्वारा बना, ये सब चीजें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। यहां पर पूछा गया है कि किस भाषा में बना। एक क्वेश्चन पूछता है कि एक्सप्लोरर कब रिलीज हुआ, तो यह 16 अगस्त 1995 को रिलीज हुआ था। ठीक है ना, याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन पूछ लेता है कि यह किसके द्वारा बना या किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, है ना। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने ही इसको बनाया था। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सी लैंग्वेज। एक क्वेश्चन पूछता है कि विंडोज के साथ कौन सा web browser free of cost में हमको मिलता है। तो जब आप विंडोज 7 का उपयोग करते थे या उसके पहले के वर्जन्स में उपयोग करते थे तो वहां पर इंटरनेट एक्सप्लोरर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलता था। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, डॉट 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 का उपयोग करके एकाधिक डेस्कटॉप बनाए जा सकते हैं। Multiple desktop can be created using task bar icon, store icon, task review icon या टास्क व्यू आइकन। तो टास्क व्यू आइकन के द्वारा हम एकाधिक डेस्कटॉप बना सकते हैं। ऑप्शन डी इज राइट। अब नेक्स्ट, उमंग ऐप का उद्देश्य क्या है बताइए। Fast track mobile governance, fast gaming, fast animation या ऑफलाइन सर्विस। बताइए उमंग ऐप का उद्देश्य क्या है। उमंग ऐप क्या है आप सभी जानते हैं, डिजिटल इंडिया की पहल का एक हिस्सा है। डिजिटल इंडिया क्या है ये भी आप जानते हैं। उमंग का फुल फॉर्म भी triple c exam में काफी पूछता है। तो उमंग का फुल फॉर्म होता है the unified mobile application for new age governance. क्या होता है? The unified mobile application for new age governance. और उमंग ऐप का उद्देश्य है fast track mobile governance. Option first is right. अब नेक्स्ट, Libreoffice प्रेजेंटेशन को किस नाम से जाना जाता है? स्लाइड एनिमेशन, इम्प्रेस, राइटर या ग्राफिक्स? तो यहाँ पर आप जानते हैं कि Libreoffice में डॉक्यूमेंट को जानते हैं राइटर के नाम से, स्प्रेडशीट को कैल्क के नाम से और प्रेजेंटेशन को हम इम्प्रेस के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर इसका right answer option second Impress. अब नेक्स्ट, कौन सा ऑपरेटर फार्मूला में पाए जाते हैं जो इफ फंक्शन का उपयोग करते हैं और या तो सही या गलत उत्तर देते हैं? बताइए, अर्थमेटिक, रेफरेंस, टेक्स्ट या कंपेरेटिव। तो जो कंपेरेटिव ऑपरेटर होते हैं वो क्या करते हैं ये बताएंगे, या तो ये सही होगा या गलत होगा, मीन्स कंपेयर करेगा, है ना, जो कंपेयर करते हैं। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा साउंड फाइल के प्रकार हैं? बताइए, निम्न में से ऐसे कौन से हैं जो साउंड फाइल के प्रकार हैं? Log file, WAV file, DRV file या DAT फाइल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड WAV फाइल, ठीक है ना। अब नेक्स्ट, 3D प्रिंटर एक प्रकार का dot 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 means 3D printer एक प्रकार का क्या है? इंडस्ट्रियल रोबोट है, वर्चुअल रियलिटी है, क्रिप्टोग्राफिक है या इनमें से कोई नहीं। वीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वीआर का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल रियलिटी। क्या होता है? वर्चुअल रियलिटी, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट इंडस्ट्रियल रोबोट, ठीक है। 3D प्रिंटर क्या है? इंडस्ट्रियल रोबोट होता है। अब नेक्स्ट, निम्न में से फॉन्ट स्टाइल नहीं है, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या फिर सिंपल। बताइए कौन इसमें से फॉन्ट स्टाइल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर सिंपल, ये फॉन्ट स्टाइल नहीं है। बोल्ड से क्या होते हैं, अक्षर हमारे हाईलाइट हो जाते हैं, थोड़ा सा डार्क में आपको दिखते हैं। बोल्ड की शॉर्टकट की क्या है, यह भी triple c exam में पूछी जाती है, तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल बी। इटैलिक में अक्षर आपको तिरछे दिखाई देते हैं, इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल आई। अंडरलाइन में आपको अक्षर आपके जो हैं उसके नीचे एक लाइन दिखेगी, शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस यू। अब next, equal min five comma seven comma two divide by count A comma B का मान क्या होगा? आइए विद प्रैक्टिकल आपको समझाते हैं। Equal min bracket five comma seven comma two, ठीक है, यहाँ पर वैल्यू लिखते हैं equal min five comma seven comma two comma count यहाँ पर लगा लेते हैं, फिर bracket A comma B bracket close then enter कर देते हैं, तो यहाँ पर जीरो आ गया। जीरो कैसे आ रहा है यह भी यहाँ पर आप देख लीजिए। अब यहाँ पर आपको डिवाइड भी करना है, है ना, याद रखिए हमने डिवाइड नहीं किया था। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम कॉमा की जगह पे लगा देते हैं डिवाइड और इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये एरर आ गई। कैसे आ गई समझिएगा। काउंट फार्मूला क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ नंबर की काउंटिंग करता है। अब यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, ए और बी, तो कोई नंबर है नहीं है, तो यहाँ से निकल के क्या आ जाएगा जीरो। और जब किसी भी संख्या को हम यहाँ पर जीरो से डिवाइड करेंगे तो वहाँ पर वो एरर आपको मिलेगी। अभी हमारा आंसर जीरो कैसे आया था, वहाँ पर क्या था min five comma seven comma two comma, है ना। अब यहाँ पर काउंट लगा था तो यहाँ से क्या हो गया था हमारा ए और बी हमने काउंट में डाला तो यहाँ से जीरो निकल आया। और मिन फार्मूला क्या करता है, सबसे छोटी वैल्यू देता है, तो इन सब में five comma seven comma two और यहाँ से मिला जीरो, तो जीरो सबसे छोटी संख्या हो गई, इसीलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया जीरो। लेकिन जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर ये एरर वहाँ पर मिलेगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है ना, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की क्लास में बस इतने क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। दोस्तों शाम साढ़े सात बजे की क्लास आप जरूर अटेंड कर लीजिएगा, और जिनका भी आज एग्जाम है, एग्जाम के बाद क्वेश्चन हमें जरूर सेंड करिएगा। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको यह सब कुछ मिलता रहे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।